Madhyapradesh में 18 से 44 साल तक के लोगों को कोरोना का टीका लगाने का अभियान आज 17 मई से शुरू हो रहा है। सरकार ने 31 मई तक 9 लाख दस हजार लोगों का वैक्सीनेशन का टारगेट रखा है। पिछले 10 दिनों में इस आयु वर्ग के एक लाख बयालीस हजार तीन सौ इकहत्तर लोगों को ही पहला डोज लग पाया है।
स्वास्थ्य विभाग के अनुसार 18 प्लस के लोगों का 17 से 31 मई के बीच 9 दिन का वैक्सीनेशन किया जाएगा। इसके लिए हर दिन करीब 1000 से 1100 सेशन होंगे। पहले दिन सोमवार को नब्बे हजार लोगों को टीका लगाने का टारगेट रखा है। इसके लिए प्रदेश के हर जिले में 900 सेशन किए जा रहे हैं। इससे पहले 5 से 15 मई तक 1480 सेशन हुए थे। प्रदेश में 18 से 44 वर्ष की उम्र तक के सभी लोगों को टीका लगाने के लिए कोविशील्ड के चार दशमलव सात छह करोड़ और कोवैक्सीन के बावन दशमलव दो पांच लाख डोज के ऑर्डर दिए गए हैं। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि प्रदेश में किए जा रहे वैक्सीनेशन में सुनिश्चित किया जाए और वैक्सीन का एक भी डोज बेकार न हो। वेटिंग और ऑन द स्पॉट रजिस्ट्रेशन एवं वैक्सीनेशन की व्यवस्था भी की जाए।
Madhyapradesh में 18 प्लस के वैक्सीनेशन के लिए चार लाख बारह हजार डोज स्टॉक में है। इनमें से कोवैक्सीन के सिर्फ बारह हजार ही डोज है। वहीं 31 मई तक चार दशमलव दो चार लाख कोविशील्ड के डोज Madhyapradesh को मिलेंगे। स्वास्थ्य विभाग के अनुसार कोवैक्सीन के डोज की आपूर्ति के प्रयास अभी किए जा रहे हैं।